इस वीडियो के अंदर गाइस मैं रिव्यू करने वाला हूं indusind Bank का RuPay Credit Card. जी हाँ, तो रिसेंटली हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था बेस्ट RuPay Credit Card, उसके अंदर टॉप के अंदर हम लोगों ने indusind Bank के क्रेडिट कार्ड को रखा था, क्योंकि specially life time free credit card मिल रहा है with the high approval rate. तो गाइस इसकी रिवॉर्ड के अंदर क्या एक्चुअल वैल्यू है, कितने इसके हिडन चार्जेस है, क्या इसके प्रो है, क्या कौन से, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर ये क्रेडिट कार्ड अगर आप मेरी लिंक के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं तो मुझे सिंपली टेलीग्राम के ऊपर मैसेज करना है इस यूजर आईडी के ऊपर, और आपको Wealth Dekho की तरफ से कैश रिवॉर्ड्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, सबसे पहले अगर मैं फीस की बात करूँ तो इसके ऊपर कोई भी फीस नहीं है, जीरो ज्वाइनिंग फीस है, जीरो एनुअल फीस है, कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन भी नहीं लगी हुई है, यानी कि लाइफ टाइम आपको फ्री क्रेडिट कार्ड यहाँ पे देखने को मिल जाता है और हाई अप्रूवल जो है क्रेडिट कार्ड है यहाँ पे। तो अगर आप एक बिगनर है, फर्स्ट टाइम अगर आपने क्रेडिट कार्ड लेने का यहाँ पे आप सोच रहे हैं as a RuPay credit card UPI purpose के लिए, तो डेफिनेटली आपको इस कार्ड को यहाँ पे अपनी लिस्ट के अंदर रखना चाहिए। रिवॉर्ड्स गाइस अगर मैं पॉइंट्स की बात करूँ तो यहाँ पे देखिए, एक तो आपको यूपीआई का फीचर तो देखने को मिल ही जाता है, तो यहाँ पे आपको दो रिवॉर्ड्स पॉइंट्स देखने को मिलते हैं जब भी आप हंड्रेड रुपीज़ जो है स्पेंड करते हैं यूपीआई के थ्रू। यहाँ पे कोई भी मर्चेंट क्यूआर कोड आप स्पेंड करते हैं, उसके ऊपर खर्च पैसा खर्च करेंगे तो दो रिवॉर्ड्स पॉइंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। अब इसके अंदर एक्चुअल के अंदर अगर मैं वैल्यू की बात करूँ तो अल्टीमेटली पॉइंट सेवेंटी परसेंट की यहाँ पे वैल्यू निकल के आती है, यानी कि जितना भी आप पैसा खर्च करेंगे यूपीआई के थ्रू पॉइंट सेवेंटी परसेंट की वैल्यू आपको वापस मिल जाने वाली है। इसके अलावा गाइस अगर आप नॉन यूपीआई स्पेंडिंग करते, कहीं पे कार्ड को टैप किया, स्वाइप वगैरह किया, ऑनलाइन कहीं पे स्पेंड वगैरह किया, तो वहाँ पे वन रिवॉर्ड पॉइंट आपको देखने को मिल जाएगा हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करने पे, और उसकी जो वैल्यू है वो पॉइंट थर्टी फाइव परसेंट रहेगी। साथ में गाइस यहाँ पे आपको वन परसेंट जो है फ्यूल सरचार्ज वेवर भी देखने को मिल जाता है, लेकिन उसके अंदर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है। और साथ में यहाँ पे जो रिवॉर्ड्स पॉइंट्स है, एक तो आपको जो है फ्यूल के ऊपर देखने को नहीं मिलेगा, और इसके अलावा भी कई सारी कैटेगरी है, जैसे कि यूटिलिटी के बिल के पेमेंट्स हो गए, इंश्योरेंस के पेमेंट्स हो गए, आपके रेंटल पेमेंट्स हो गए, जिसके थ्रू कई लोग जो अपने बैंक के अंदर ही ट्रांसफर करा लेते थे, तो इसके ऊपर भी आपको रिवॉर्ड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। साथ में एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के फीस वगैरह हो गई, और ये नॉर्मली आजकल सारी की सारी जितनी भी क्रेडिट कार्ड कंपनीज है सभी ने ये वाली लिस्ट बना रखी है। साथ में गाइस जो वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर है, यानी कि आप चार हज़ार रुपये महीने के अंदर खर्च करेंगे तो अल्टीमेटली मंथली बेसिस पे चालीस रुपए की सेविंग हो गई, और एनुअल सेविंग की बात करूँ तो चार सौ अस्सी रुपए की सेविंग हो गई। अब गाइस बात करते हैं कि इसके जो आपको रिवॉर्ड्स वगैरह मिल रहे हैं उसका रिडम्पशन कैसे होगा। तो पहली चीज, एक तो आप अपने क्रेडिट कार्ड के स्टेटमेंट के अंदर डायरेक्टली सेट ऑफ कर सकते हो। तो मैंने आपको जो ऊपर वैल्यू बताई point thirty five percent, point seventy percent value, वो मैंने आप लोगों को इसी के बेसिस पे बताई है, जिसको हम लोग कैश क्रेडिट भी बोलते हैं, जहाँ पे एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू जो है पॉइंट थर्टी फाइव पैसा रहती है। इसके अलावा गाइस आप जो है एयरलाइंस के साथ में भी यहाँ पे जो है फ्लाइट्स वगैरह बुकिंग कर सकते हो। तो इंटरमाइल्स करके एक वेबसाइट है, वहाँ पे आप जा सकते हो। तो वहाँ पे अगर आप indusind Bank के हंड्रेड रिवॉर्ड पॉइंट को यूज़ करोगे तो हंड्रेड इंटरमाइल्स आपको मिल जाते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। विस्तारा की फ्लाइट्स भी अगर आप बुक करते हो तो हंड्रेड रिवॉर्ड पॉइंट को हंड्रेड जो है क्लब विस्तारा के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो यहाँ पे आपको पॉइंट कन्वर्जन काफी अच्छे खासा देखने को मिल जाता है। इसके अलावा गाइस अगर मैं नॉन स्पेंडिंग की बात करूँ तो इस कार्ड के अंदर आपको इंश्योरेंस कवर मिल जाता है। अगर आपके कार्ड से मान लीजिए कोई अनऑथराइज ट्रांजेक्शन हो रखा है और 48 आवर्स के पहले आपके जितने भी ट्रांजेक्शन है जब भी आप रिपोर्ट करते हैं अपने लॉस ऑफ the card के रिगार्डिंग, तो वो सारे के सारे इस इंश्योरेंस के अंदर कवर होते हैं। साथ में अगर आपका कार्ड यहाँ पे चोरी भी हो जाता है, स्टॉलन वगैरह हो जाता है, गुम जाता है, तो उस केस में भी यहाँ पे ये इंश्योरेंस कवर करता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको एक ट्रैवल इंश्योरेंस भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन स्पेशली फ्लाइट्स वालों के लिए ही बेटर है। अगर आपका बैगेज यहाँ पे लॉस्ट होता है तो एक लाख तक का सम इंश्योर्ड कवर है। डिले बैगेज के ऊपर पच्चीस हज़ार है। अगर आपकी फ्लाइट यहाँ पे जो है मिस कनेक्शन है, कनेक्टिंग फ्लाइट से मिस हो जाती है तो पच्चीस हज़ार रुपये तक का है और लॉस ऑफ the passport के ऊपर पचास हज़ार रुपये तक का है। साथ में आपको एक कॉम्प्लीमेंट्री जो है पर्सनल एयर एक्सीडेंट कवर भी देखने को मिल जाता है पच्चीस लाख रुपए तक का। अब गाइस अगर मैं इंटरेस्ट रेट और हिडन चार्जेस की बात करूँ तो इस कार्ड के थ्रू आप एटीएम से विड्रॉल करते हैं तो 2.5% या फिर तीन सौ रुपये दोनों में से जो भी हाई होगा। और ये ऑब्वियसली बात है, क्रेडिट कार्ड से कभी भी आपको एटीएम से एटलीस्ट विड्रॉल नहीं करना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा चार्जेस लगते हैं। इंटरेस्ट रेट की बात करो, टाइम के ऊपर अगर आपने बिल का पेमेंट नहीं किया तो सैंतालीस परसेंट का एनुअल इंटरेस्ट रेट आपके ऊपर लग सकता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। और ये ऑलमोस्ट सभी बैंक्स जो है आजकल चार्ज करने लग गए हैं, चालीस परसेंट के ऊपर रहता ही रहता है। रिवॉर्ड के रिडम्पशन फीस की बात करो तो ये एक हिडन चार्जेस है कि आप ऊपर जितने भी पॉइंट्स को रिडीम करने हैं हंड्रेड रुपीज़ का आपको यहाँ पे जो है एक रिवार्ड रिडम्पशन फीस देना पड़ेगा। ये आपके पॉइंट्स के अंदर ही सेट ऑफ हो जाता है, आपको अलग से कोई पे नहीं करना पड़ता है। इसके अलावा अगर आप लेट जो है पेमेंट चार्जेस की अगर मैं बात करूँ, यानी बिल अगर आपने टाइम के ऊपर पेमेंट नहीं किया तो इंटरेस्ट तो लगेगा ही लगेगा, साथ में ये लेट पेमेंट फीस भी लगेगी। ये डिपेंड करता है आपका कितना बैलेंस आउटस्टैंडिंग है। तो यहाँ पे अगर दस हज़ार रुपये का बैलेंस आउटस्टैंडिंग है तो साढ़े पाँच सौ रुपये की फीस यहाँ पे आपकी लग सकती है। तो अल्टीमेटली अगर मैं समराइज करना चाहूँ कि क्या इसके प्रो है क्या इसके कॉन्स है, तो प्रो तो ये है भाई कि life time free credit card है, रुपे कार्ड है, तो आप यूपीआई पर्पस के लिए यूज़ में ले सकते हो और रिवॉर्ड्स की वैल्यू भी ऑलमोस्ट यहाँ पे अच्छी खासी आपको मिल जाती है। ट्रैवल पर्पस के लिए काफ़ी अच्छा है, फ्लाइट्स वगैरह की बुकिंग आप इंटर इंटर माइल्स जो है क्रेडिट पॉइंट से यहाँ से कर सकते हो। Plus high approval credit card है, तो डेफिनेटली एज ए बिगनर यहाँ पे आपको कंसिडर करना चाहिए अगर आपका फर्स्ट कोई भी यूपीआई का जो है रिलेटेड क्रेडिट कार्ड है तो। कॉन्स की बात करूँ तो कोई भी यार लाउंज का एक्सेस देखने को नहीं मिल जाता है और कई सारे मार्केट के अंदर ऐसे क्रेडिट कार्ड है जो यूपीआई के ऊपर एक परसेंट तक का भी यहाँ पे वैल्यू कैशबैक आपको जो है प्रोवाइड कर रहे हैं। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel और इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। और अगर आप मेरी लिंक के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे मैसेज कीजिए, जहाँ से आपको Wealth Dekho की तरफ से कैश रिवॉर्ड भी देखने को मिल जाएगा। Thank you guys, thank you very much.